नमस्कार, मैं हो ससी, आए जर्खन की टॉप 25 पर मुख खबर जानते हैं इस घटना को लेकर विश्व सकती माने जाने और जिबूती में नौ सैनिक अड़ा होने के बावजूद चिन ने संकट के समयकाल का जबाब नहीं दिया यह भारतिय नौ सैना थी जिसने करवाई में तेजी दिखाई, यूरोप इसीत इतिहासकार और सोध करता मार्टिन सार्ब्रे ने एक्सपर पोस्ट करते ही वे कहा कि भारत ने इससे बढ़त बना ली है, महासक्ति का उदय हो रहा है इडी के खिलाफ सड़क पर उत्र जामूमो करे करता, पुलिस ने राजभवन से पहले रोका भाजपापर किंद्रिय जांच एजन्सियों का दूरपयो करने और इडी देवारा मुखमंत्री हेमन सोलन को परतारित करने के बिरोध में सनिवार को जामूमो करे करता सड़क पर उत्रे और किंद्र सरकार के खिला बिरोज जताया जामुमो कारेकरता पैदल मार्च करते हुए मोराबादी मैदान से चल कर उपायुक्त अवास सैनिक चोक कछारी चोक होते हुए राजभवन पहुचे आपको बता दे कि जामुमो का राजभवन मार्च का कारेकरम 31 जनौरी तक जारी रहेगा पर तेक दिन अलग-अलग जीलो के कारेकरता बिरोज मार्च में सामिल होंगे जे SSE परिक्षा में पेपर लिख होने का आरोप परिक्षा रज जारखन समान असनात्या की योगताधारी सैयुक्त परत्योगता परिक्षा 2023 के पहले दिन की परिक्षा में अभियार्थियों द्वारा पेपर लिख होने का आरोप लगाये गया तीसरे पेपर यानी समान अग्यान की परिक्षा का प्रश्ण पत्र एक दिन पहले ही लिख हो जाने का आरोप है अभियार्थियों के आरोप को जार्खन करमचारी चैन आयोक की ओर से गंभिरता से लिया गया इसके बाद जेसेसी ने तृतिये पाली में संपन समान ग्यान की परिक्षा को और परिहार कारण बताते हुए रद कर दिया जेसेसी के परिक्षा नियंत्रक की ओर से जारी आवसेक सुचना में कहा गया है कि उक्त पेपर की परिक्षा की नई तीथी की घोसना आयोक की वेबसाइट पर यथा सिगर की जाएगी चारकंड की चोदह नवालीक समेत 19 लड़कियां दिल्ली में मानो तसकरों से कराई गए मुक्ते दो तसकर भी गिरपतार चारकन में मानोतसकरी थम नहीं रही है 14 नवालिक समयत 19 लड़कियों को रभिवार को दिल्ले में मानोतसकरों से मुक्त कराया गया है इस दोरान दो मानोतसकरों को भी गिराफतार किया गया है महिला एवं बालविकास विभाग द्वारा संचालित एकिकरित पुनरवास सह संसाधन केंद्र नई दिली एवं साहीवगंज पुलिस द्वारा दो मानो तसकरों को पकड़ा गया है एवं उनके घर से बरामद दस्तावेज के अधार पर 19 लड़कियों को मुक्त कराया गया इनमें 12 से 15 साल के बीच की 14 बचिया हैं एवं 5 लड़कियां 18 वर से अधिक उम्र की हैं सभी जारखन के साहीवगंज जिले के बोरियों परखन की हैं अभू आवास्योजना के लिए 1.30 लाख आवेदन पहली की स्तकल होगी जारी जमसेदपूर में पुर्वी सीबुम के उपायूक्त मंजुनाथ भजमंत्री की अध्यक्षता में हुई बैठक में अभू आवास्योजना के भोतिक सत्यापन में प्रगत्ती की समिक्षा की गई राज समपोसित अभू आवास्योजना को लेकर सभी परखंडों में 1.30 लाख से अधिक आवेदन प्राप्थ हुए हैं जिन में करिब 90 फिसदी लाभू को का सत्यापन भी किया जा चुका है उपायुक्त द्वारा सभी प्रखंड विकास पताधिकारी एवं अंचल अधिकारी को प्राप्थ आवेदनों के सत्यापन में तेजी लाते हुए यथा सिग्र सत्पतिसत करने का भी निर्देश दिया गया है ताकि 29 जनवरी तक लाभू को के बैंक खाते में पहली किस्त की रासी भेजी जा सके पारंपरिक हथियारों के साथ पहुँचे बीरसा सेना के लोग विवादित भूवी पर लिखी बंसावली जमसेतपुर के सीद गोडा पेट्रोल पंप के पीछे एक जमीन को लेकर चल रहे विवाद के बीच सनिवार को रयतदार नटवर सिंग के समर्थन में बिर्षा सेना के सदा से खड़े हो गए परमपरिक हतियार के साथ महिला पूरूस मौके पर पहुँचे और दूसरे पक्ष के कुछ लोगों को खदेड दिया जमीन की दिवार पर नटवर सिंग के समर्थन में बंसावली लिखी सुचना मिलने पर सीद गोडा थाना पुलिस भी पहुँची बिड़सा सेना के केंद्रिय अध्यक्ष दिनकर कच्छप ने आरोप लगाया कि जामूमो नेता राज लकडा और विक्टर सोरेन रायतदार के परिवार को धोखा देकर जमीन की बाउंटरी करा कर कबजा करने का पर्यास कर रहे हैं जारखंड में अब वाटसेप पर मिलेगा बिजली बिल जारखंड के बिजली उभोकताओं को बिजली बिल समयत अने सुईधाएं अब वाटसेप और मैसेज के जरिया भी मिलेगी जारखंड विजली वितरन निगम लिमिटेड ने इसके लिए गबसप टेकनोलोजी इंडिया प्राइवेट लिमिटेड के साथ समझा होता किया है आपको बता दे कि यह है एक चैट बॉट सॉप्ट्वेर कमपनी है एमपी वा अने राजों की बिजली कमपनियों के साथ यह काम कर रही है जमसेदपूर में बन रहा है 434 क्रोड रुपए का अस्पताल बनागुपता ने गिनाई सरकार की उपलब दिया स्वासमंतरी बनागुपता ने कहा कि जहारखंड की हेमनसुरेन सरकार सभी वर्गों के कल्यान के लिए कृत संकल्पित है लोग कल्यानकारी युजनाओं का लाब समाज के अंतिम पैदान में खड़े बेक्तित तक पहुँचा रही है जमसेदपूर में 434 करोड रुपय के सूपर एस्पेसलिस्ट अस्पताल बनाया जा रहा है इसका निर्मान जल्द पूर्ण कर लिया जाएगा और सहर में जाम की समस्या को दूर करने के लिए भी जल्दी फलायोर का निर्मान भी किया जाएगा जारखंड हाई कोड से मिली मियाद खत्म नहीं तैहो सकी नगर निकाय चुनाओ की तारीख हाई कोड द्वारा जारखंड में निकाय चुनाओ की तारीख घोसित करने के लिए दी गई 3 सब्ता की मियाद 25 जनौरी को समाप्त हो गई हलाकि अब तक राज सरकार ने चुनाओ कराने से समंदित कोई भी फैसला नहीं किया आपको बता दे कि राज सरकार नेयायले के फैसले के बिरूद अपिल में भी नहीं गई है इसी वर्स 4 जनौरी को जारखंड हाई कोट ने राजे में नगर निकायों के चुनाओ की तारिखों का एलान 3 हपते के भी तर करने का आदेश दिया था कोट ने टिपनी की थी की चुनाओ नहीं करा कर राज सरकार ने समयधानिक और अस्थानिक बेरेकडाउन कर दिया है बावजूद इसके नयायले के आदेश का पालन राज सरकार के लिए अब तक संभाव नहीं हो सका है घारखंड में 31 जनवारी से फिर से बदले मौसम का मिजाज हो सकती है बारिस राजे में मौसम का मिजाज एक बार फिर से बदल सकता है 31 जनवारी और एक फरवारी को बारिस होने की समभावना है दो फरवारी से मौसम साफ होने की भी समभावना है पिजाज बढ़ने से नियुंतम तपमान चड़ सकता है और अधिकतम तपमान में कमी हो सकती है इससे ठण का एसास ज्यादा होगा मौसम केंदर के अनुसार 29 जनवरी से आकास में बादल आ सकता है इससे नियुंतम तपमान 29 और 30 जनवरी को चड़ सकता है 31 जनवरी को राज के दक्षिन तथा निकटवर्ती मदभाग जैसे बोकारो, रामगड, राची, चाईबासा, जमसेदपूर, सराय के लखरसावा, गुमला, सिम्डेगा में कहीं कहीं हलकी बारिस हो सकती है एक फर्वारी को राज के उत्तरपूर्वी तथा दक्षिन तथा निकटवर्ती मदभाग जैसे बोकारो, रामगड, राची, चाईबासा, जमसेदपूर, सराय के लखरसावा, गुमला, सिम्डेगा, गिरिडी, धनबाद, देवघर, जम्ताडा, दुमका, पांकूर, चारकन की राजानी रांची में एचीसी कर्मियों का अंदोलन जारी है, 20 मा के बकाय बेतन भुकतान वा एचीसी चलाने को लेकर रोड मैप देने सहित, अने मांगों को लेकर एचीसी कर्मियों का अंदोलन रभीवार को 20 वे दिन भी जारी रहा, एचीसी बचाओ जन संगर समीति के अवान पर 29 को एचिसी आवासिय परिसर बंद राखने की घोसना की गई है एचिसी बचाओ जन संगर समीति के मनुज पाठक ने कहा कि सभी वर्क के लोगों और से मात्री उद्योग एचिसी को बचाने में सायोग की अपेक्षा है इसके लिए हो रहे आंदोलन में सबका समर्षन चाहिए इसे लेकर कर्मियों ने आवासिय परिसर में रभिवार को जन संपर्क अभियान चलाया इस दोरान इलाके में बजार वा इसकुल बंद रहेंगे सौ करोड से राची एयरपोर्ट की बदल रही है तस्वीर फ्लाइट में एस्टुएंट को 25 किलो तक समान ले जाने की है छूट सांसल संजाय सेट ने कहा कि राची एयरपोर्ट पर यात्रियों की सुधाओं को ध्यान में रखते हुए सौ करोड की लागत से विकास के कार किये जा रहे हैं एयरपोर्ट की अंदर पहले तेले का विस्तारी करन किया जा रहा है ताकि 500 से 600 लोग अराम से बैठ सके लाइबरेरी एवं कैंटी समयत कई अनिस्विधाय भी दी जाएगी केंदर सरकार दोवारा एस्टूरेंट के लिए फ्लाइट में 25 किलो तक का समान भी ले जाने की छूट दी गई है उन्हें सिर्फ कॉलेज का आईडी कार्ड इसके लिए दिखाना पड़ेगा केंदर सरकार दोवारा एक और विवसा की गई है कि जिन यातिरों की फ्लाइट अगर किसी कारण वस छुड़ जाती है तो अब पैसे भी नहीं कटेंगे उसी कंपनी की फ्लाइट से उन्हें दोबारा गंतव्यास्थान तक भेजने का प्रोधान किया गया है